तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो का मेन मकसद है आप लोगों के सामने kotlin में कौन-कौन सा ऑपरेटर है और कैसे काम करता है इस बात को बतलाना। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, मैंने kotlin का एडिटर खोल के रखा है, आईडी खोल के रखा है, तो यही इसी एडिटर में बताने जा रहा हूँ। ये बताना कि वेर और वैल ये दोनों कीवर्ड में क्या अंतर है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Cybotech campus Nawada में। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरा भी हौसला बना रहे। वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि जो मैं कोशिश कर रहा हूँ नॉलेज आप लोगों के सामने रखने का, वो आप लोगों तक पहुँचे। देखिए, इससे पहले मैंने एक kotlin के ऊपर दो वीडियो डाला है, जिसमें पहले वीडियो में मैंने इंस्टॉलेशन और कैसे आप प्रोग्राम लिखते हैं वो आईडी के बारे में मैंने बताया। दूसरे वीडियो में मैंने डेटा टाइप के बारे में बताया था। तो चलिए शुरू करते हैं आज के टॉपिक को। टॉपिक है operators कौन कौन सा है kotlin में और कैसे इस्तेमाल होता है। लेकिन उससे पहले हम लोग चलिए सीखते हैं कि वेर और वैल कीवर्ड में क्या अंतर है। देखिए, नॉर्मली हम लोग ऐसा वेर, सपोज एक वेरिएबल हम लोग बनाते हैं ए, इसमें हम लोग 10 असाइन कर देते हैं। तो इसका मतलब हो गया कि यहाँ पे जो ए है, ए is the variable, फिलहाल इसके अंदर कौन सा वैल्यू है, कंटेनिंग 10 एज इट्स वैल्यू। लेकिन आप इस वैल्यू को कभी भी चेंज कर सकते हैं, that can be changed. मतलब कि वेर कीवर्ड से हम लोग जो भी वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं उसको जिस भी वैल्यू से हम लोग इनिशियलाइज करें, प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के दरमियान हम जब चाहें तो उसका वैल्यू चेंज कर सकते हैं। जैसे सपोज हमने यहाँ पे प्रिंट किया ए का वैल्यू, अब यहाँ पे अगर सपोज हमने लिख दिया ए इक्वल्स फाइव, तो ये अलाउड हो जाएगा। अगर आप प्रिंट करेंगे उसके बाद ए का वैल्यू, तो यहाँ पे आपका आउटपुट जो है वो 10 आएगा, जबकि ये चेंजिंग अलाउड है तो यहाँ पे 5 आ जाएगा। सिमिलरली अगर आप सपोज कि आपने टाइप के साथ कुछ ऐसा किया वेर बी और आपने यहाँ पे लिख दिया I N T equals suppose आपने लिख दिया 7, तो यहाँ पे भी जो बी नाम का वेरिएबल बन रहा है, ये जो वेरिएबल है ए के ही तरह इसका वैल्यू भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे भी बी एक वेरिएबल है और I N T type he variable होगा, तो लेकिन इसके अंदर जो वैल्यू है वो 7 है। तो अगर अभी आप प्रिंट करेंगे बी के वैल्यू को तो आप पाएंगे कि इसका आउटपुट 7 आ रहा है।
और अगर आप b के वैल्यू को सपोज आपने चेंज करके नाइन कर दिया और उसके बाद अगर आप b का वैल्यू चेंज जो किया है आपने वो आप प्रिंट करते हैं तो आप पाएंगे कि यहाँ पे जो वैल्यू है वो नाइन आएगा इंस्टीड ऑफ सेवन, सेवन के जगह पे। तो इससे एक बात तो साफ जाहिर हो जाती है कि अगर आप var कीवर्ड से कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो उसमें जो वैल्यू आपने पुट किया है, असाइन किया है असाइनमेंट ऑपरेटर का इस्तेमाल करके, आप उसको चेंज कर सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे आउटपुट में देख पा रहे हैं। लेकिन अगर आप सपोज आपने वैल कीवर्ड का यूज किया, आपने लिखा वैल सी और आपने यहाँ पे सपोज फाइव असाइन कर दिया, तो यहाँ पे जो सी जो वेरिएबल है, यहाँ पे सी जो है वो एक कांस्टेंट वेरिएबल हो गया। सी एक वेरिएबल है जो कि फिलहाल क्या रखे हुए है, फिलहाल इसने पांच रखा है, लेकिन इसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं। जैसे अगर अभी आप c का वैल्यू प्रिंट करेंगे तो आपके सामने आउटपुट पांच आएगा, लेकिन अगर आप c में सपोज आप 23 असाइन करना चाहते हैं तो देखिए ये एरर मैसेज अभी दे रहा है। ये ये कह रहा है कि आप जो है आपने वैल कीवर्ड से चूंकि वेरिएबल को डिक्लेयर किया है तो आप इसको कभी भी रीअसाइन नहीं कर सकते हैं। ओके, तो ऐसा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक पॉइंट था जिसको मैं डिस्कस करना चाह रहा था। तो चलिए, ये तो आपने ये सीख लिया कि आप कैसे एक या एक से अधिक वेरिएबल आप डिक्लेयर करते हैं और कैसे उसमें आपको काम करना है। ओके, पढ़ते हैं अब अपने नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। तो यहां देखिए एक चीज मैं बताना चाहता हूं, जैसे आपने एक वेरिएबल जो डिक्लेयर किया वो एक अपने स्टाइल से किया, दूसरा वेरिएबल जो है वो एक दूसरे स्टाइल से आप कर रहे हैं। सपोज इसमें आप 15 डाल रहे हैं या आप 4 डाल दे रहे हैं। ओके, उसके बाद आप ये चाहते हैं कि आप चाहें तो यहाँ पे वैल का भी यूज कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी। आप यहाँ पे चाहते हैं कि मैं प्रिंट कर दूं ए का वैल्यू या ए प्लस बी का वैल्यू, तो ए प्लस बी यहाँ पे प्लस क्या है भाई, तो plus is the addition operator और ये अपने आप में एक तरह का अरिथमेटिक ऑपरेटर है। उसके बाद अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं ए माइनस बी, तो यहाँ पे माइनस सब्ट्रैक्शन ऑपरेटर है। अब ये चीज बहुत ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि सारे लैंग्वेजेस में तो ये सारे ऑपरेटर्स तो हैं ही, तो बस सिंपली थोड़ा सा इसको क्विकली देख लेता लिया जाता है। और यहाँ पे सपोज आपने प्रिंट किया a into B, तो ये मल्टीप्लिकेशन का वैल्यू देगा। सिमिलरली अगर आप चाहें तो आप a by B division के लिए ये इस्तेमाल कर सकते हैं, a percent b आप इस्तेमाल कर सकते हैं रिमाइंडर को लाने के लिए। उसी तरह से आपके सामने Logical operators भी है, जैसे आप चाहते हैं कि क्या ए ज़्यादा है बी से, ये वैल्यू आपको निकालना है। उसी तरह से क्या ए कम है बी से, ये आपको निकालना है। फिर आप चाहते हैं कि क्या ए बराबर है बी के, यहाँ पे डबल इक्वल यूज किया जाएगा, क्योंकि सिंगल इक्वल जो है वो असाइनमेंट ऑपरेटर होता है। उसी तरह से आप चाहते हैं कि क्या ए नहीं बराबर है बी के, तो logical operator का वैल्यू जो रिजल्ट आएगा वो आइदर ट्रू और फॉल्स आएगा, मतलब बूलियन टाइप आएगा। उसी तरह से आप चाहते हैं ये चीज चेक करना कि क्या ए का वैल्यू ज्यादा या बराबर है बी के, या ए का वैल्यू कम या बराबर है बी के, तो आप सिंपली जो है एक जैसे आप जावा में इस्तेमाल करते थे, सिमिलरली आप यहाँ पे भी वैसे ही यूज कर लें। बहुत सिंपल है, यहाँ पे प्लस माइनस एस्ट्रिक बाई और परसेंट जो है वो अरिथमेटिकल ऑपरेटर हो गया, जबकि greater than, less than, greater than equal to, less than equal to या इक्वलिटी ऑपरेटर या not equal to, ये जो है आपका logical operator हो गया। इसी तरह से देखिए यहाँ पे आपके सामने जो आउटपुट आ रहा है आप देख पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पे, यहाँ पे एडिशन 10 प्लस 4 14 आया, सब्ट्रैक्शन a minus B 6 आया, मल्टीप्लीकेशन a into B तो आपका 40 आ गया, डिवीजन a by B 2 आ गया, क्योंकि दो इंटीजर के बीच जब भी डिवीजन होगा तो रिजल्ट ऑलवेज इंटीजर होगा, ये बात सी लैंग्वेज से ही समझ समझाया जा रहा है। उसके बाद <clears throat> फिर अगला आउटपुट 2 आया, ए परसेंट बी, रिमाइंडर आया, 4 से जब 10 में भाग लगाएंगे तो रिमाइंडर हमेशा 2 ही बचेगा। उसके बाद बाकी का चूंकि आपका लॉजिकल एक्सप्रेशन था तो उसका रिजल्ट आइदर ट्रू और फॉल्स आया depending on the given condition. Okay, तो ये बहुत ही सिंपल सा ये चीज था। अब जो है सपोज आप ये चाहते हैं यहाँ पे कि मैं आउटपुट को रख लूं किसी अलग वेरिएबल में, जैसे आप यहाँ पे आपने लिख दिया बुलियन, आप एक आप आप ऐसा चाहते हैं आप एक वेर सी जो कि कैसा होगा भाई, तो बुलियन टाइप होगा, और इसमें सपोज आपने रख दिया फिलहाल फॉल्स। तो ऐसा करने के बाद अभी अगर आप चाहते हैं कि आप प्रिंट करें ए का वैल्यू, ओके, यहाँ पे आपने प्रिंट एल एन इस्तेमाल किया, उसके बाद आप चाहते हैं कि आप प्रिंट करें बी का वैल्यू, और उसके बाद आप चाहते हैं कि आप प्रिंट कर लें सी का वैल्यू। तो ए का वैल्यू 10 है जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जबकि बी का वैल्यू जो है वो 4 है, और यहाँ पे जो सी का वैल्यू है, सी का वैल्यू हमने सी का टाइप क्या लिया है तो बूलियन लिया है। देखिए यहाँ पे ये साफ, ये यहाँ पे जो है आप जब आप इसको एग्जीक्यूट कराएंगे तो आप पाएंगे कि बूलियन का जो बूलियन टाइप जो वेरिएबल आपका सी है जिसका इनिशियल वैल्यू फॉल्स है, जब आप इसको प्रिंट करेंगे तो अभी ये अपना जो इनिशियल वैल्यू है जो फॉल्स है वही यहाँ पे प्रिंट कर रहा है। देखिए ए का वैल्यू टेन है, बी का वैल्यू फोर है और इसका सी का वैल्यू फॉल्स है। अब आप यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करना चाहते हैं, मैं logical operator को ही थोड़ा सा अलग ढंग से बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आप चाहते हैं कि सी में असाइन कर दो, ये चेक करो कि क्या ए ज़्यादा है बी से, उसके हिसाब से जो भी रिजल्ट आता है आप उसको असाइन कर लो सी में और उसके बाद आप सी के वैल्यू को प्रिंट करना चाहते हैं। तो देखते हैं क्या इसका आउटपुट आता है इसको एग्जीक्यूट करा के। लेकिन उससे पहले कुछ और मैं एक्सप्रेशन लिख दे रहा हूं, लॉजिकल एक्सप्रेशन ही है। जैसे मैं ये चाहता हूं कि क्या ए का वैल्यू कम है बी से, उसके हिसाब से सी में जो भी रिजल्ट आता है आप उसको रख लो। क्या ए का वैल्यू बी के बराबर है, उसके हिसाब से जो रिजल्ट आता है वो रख लो। क्या ए का वैल्यू नहीं बराबर है बी के, सिमिलरली क्या ए का वैल्यू ज़्यादा या बराबर है बी के, और उसी तरह से आप ये चाहते हैं कि आप चेक कर लें क्या ए का वैल्यू कम या बराबर है बी के। और ऐसा मल्टीपल जो आपने लॉजिकल एक्सप्रेशन लिखा है, हर एक एक्सप्रेशन का वैल्यू आपने सी में रखा है, जहां जब भी सी में नया वैल्यू आया है तो उसने प्रीवियस वैल्यू को ओवरराइट किया है। तो आप देखिए यहाँ पे सबसे पहला जो एक्सप्रेशन यहाँ प्रिंट एल एन ए हो रहा है, इसका आउटपुट टेन आ रहा है। लेकिन अब यहाँ से देखिए यहाँ चेकिंग हो रहा है कि क्या ए का वैल्यू जो कि टेन है वो बी के वैल्यू से ज़्यादा है, मतलब टेन ज़्यादा है चार से, तो बिल्कुल है। तो आप देखेंगे कि पहला लॉजिकल एक्सप्रेशन जो आउटपुट में है ये वाला, ये तो ये तो सी का वैल्यू था, तो ये आपका जो है ट्रू आ गया। तो सी का जो प्रीवियस वैल्यू था फॉल्स था, वो ओवरराइट हो गया। तो ये इस तरह से भी आप चाहें तो अपने logical operators का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अब सपोज कि मैंने यहाँ पे लिखा, एक मैं और वेरिएबल ले ले रहा हूं, सपोज अब इस बार मैं वैल से ले ले रहा हूं, वैल सी इक्वल्स मैं सपोज रख दे रहा हूं एट। ओके, अब आप चाहते हैं यहाँ पे चेक करना कि क्या ए बराबर है बी के एंड ए बराबर है सी के। यहाँ पे आपने जो है एंड ऑपरेटर का इस्तेमाल किया है और ये चीज़ तो ये तीन लाइन मैं हटा दे रहा हूँ क्योंकि ये चीज़ कंप्लीट हो गई है। तो अब यहाँ पे आप जो है आपने एंड का यूज़ किया। उसी ढंग से अगर आप चाहते हैं ये चेक करना कि क्या ए नहीं बराबर है बी के एंड ए नहीं बराबर है सी के, क्योंकि ये आगे के डिफरेंट स्टेटमेंट्स में, कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट्स वगैरह में, लूपिंग स्टेटमेंट में ये यूज होगा, तो इसलिए मैं इसको भी बताना चाह रहा हूं। इसी ढंग से अगर आप चाहते हैं कि क्या ए ज्यादा है बी से एंड क्या सी ज़्यादा है बी से, तो उसके हिसाब से जो भी आपका रिजल्ट आएगा वो यहाँ पे चला आएगा सी के अंदर। उसी तरह से आप चाहते हैं ये पता करना कि क्या ए का जो वैल्यू है, ए का जो वैल्यू है मतलब ए का वैल्यू क्या है भाई, तो ए का वैल्यू टेन है, ठीक है। तो क्या ए का वैल्यू बराबर है बी के या या ए का वैल्यू बराबर है सी के, तो यहाँ दोनों में से कोई एक कंडीशन भी अगर सही होगा तो आउटपुट जो है वो ट्रू आ जाएगा। ओके, और बाकी कोड को मैं यहाँ से डिलीट कर दे रहा हूँ। और उसके बाद ये देखिए, अगर अभी आप इसको एग्जीक्यूट करवाते हैं तो आप यहाँ पे बहुत ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे जो ए का वैल्यू है वो टेन है। यहाँ कंडीशन जो चेक हो रहा है, ए के वैल्यू के साथ बी का इक्वलिटी चेक हो रहा है, मतलब क्या दस जो है वो बराबर है फोर के। ये चीज़ आप लोगों को ये चीज़ देखना होगा। अच्छा, यहाँ पे मैंने जो है एक ही नाम का मल्टीपल वेरिएबल ले लिया, जैसे यहाँ पे सी ले लिया था, तो ऐसा मैं करता हूँ, चलिए कुछ कोड को मैं मॉडिफाई कर देता हूँ। यहाँ पे मैं डी ले लेता हूँ और ये सारा जो आउटपुट है बुलियन वाला सेक्शन है उसको मैं डी में रख ले रहा हूँ। ओके, तो ये यहाँ पे आपका जो है आउटपुट सारा कलेक्ट होके डी नाम के बुलियन वेरिएबल में आएगा और उसके हिसाब से जो भी आउटपुट है ट्रू और फॉल्स वो इसमें चला आएगा। ये पार्ट मैंने इसलिए बताया अभी क्योंकि ये जो सेक्शन है ये बहुत ही यूज़ होने वाला सेक्शन है आगे चल के, जब आप लूपिंग स्टेटमेंट या simple if statement, when statement वगैरह जब आप पढ़ेंगे तो आपको ऐसे लिखना ही पड़ेगा, एंड और का इस्तेमाल भी करना ही होगा। तो इसलिए मैंने एक थोड़ा सा एक क्लू दे दिया ताकि जब नेक्स्ट जो मेरा वीडियो आने वाला है कंडीशनल स्टेटमेंट के ऊपर वो समझने में बिल्कुल आसानी हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये kotlin के ऊपर जो मैंने operators का ये वीडियो बनाया है ये समझ में आया होगा। आप लोग बिल्कुल बहुत ध्यान से मेरे वीडियोस को देखें। मैं रेगुलर बेसिस पे kotlin के ऊपर वीडियो डाल डालूंगा और डालता आ भी रहा हूँ। ये मेरा तीसरा वीडियो है। तो अपना अपना जो आप आप लोग इस जो भी आप लोगों की राय है, ओपिनियन है, वो कमेंट बॉक्स में लिखें और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर दें। और जो लोग भी हमारे चैनल से बिल्कुल अभी नए नए जुटे हैं वो लोग प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा मैं भी मोटिवेट होता रहूं और जहाँ तक हो सके शेयर करें। जब भी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को बिल्कुल दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं वीडियो जिस भी टॉपिक पे अपने चैनल पे मैं वीडियो अपलोड करता हूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचे। अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। Thanks, thanks a lot.